हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम Nifty 50 के उन पांच स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो इस हफ्ते सबसे ज्यादा लॉस में गए हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में इन स्टॉक्स में कैसी रणनीति रखनी चाहिए। इसके साथ ही आपसे इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो इस हफ्ते का हमारा पहला स्टॉक Hero MotoCorp लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को चार हजार पाँच सौ चौबीस रुपए और नब्बे पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में चार दशमलव एक आठ परसेंट यानी कि एक सौ सत्तानवे रुपए और चालीस पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई चार हजार नौ सौ उनचास रुपए और पाँच पैसे है और बावन वीक लो दो हजार चार सौ सत्रह रुपए और पंद्रह पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में चार हजार सात सौ अस्सी रुपए के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support चार हजार चार सौ छत्तीस रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा support चार हजार दो सौ सात रुपए और तीस पैसे और इसका तीसरा support तीन हजार आठ सौ बावन रुपए और तीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा चार हजार छह सौ आठ रुपए और पंद्रह पैसे, इसका दूसरा resistence होगा चार हजार आठ सौ अड़तालीस रुपए और पैंसठ पैसे और इसका तीसरा resistence होगा पांच हजार छियासठ रुपए और बीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा दूसरा स्टॉक Nestle India लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को दो हजार पाँच सौ सैंतीस रुपए और पैंसठ पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में तीन दशमलव दो तीन परसेंट यानी कि चौरासी रुपए और सत्तर पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई दो हजार सात सौ उनहत्तर रुपए और तीस पैसे है और बावन वीक लो उन्नीस सौ छत्तीस रुपए और पचास पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में दो हज़ार छह सौ बयालीस रुपए के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support दो हज़ार पाँच सौ चौदह रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा support दो हज़ार चार सौ उनतालीस रुपए और पाँच पैसे और इसका तीसरा support दो हज़ार तीन सौ बयासी रुपए और तीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा दो हज़ार छह सौ पंद्रह रुपए और पाँच पैसे, इसका दूसरा resistence होगा दो हज़ार छह सौ सतहत्तर रुपए और पचास पैसे और इसका तीसरा resistence होगा दो हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपए और साठ पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा तीसरा स्टॉक Cipla लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को एक हजार चार सौ उनचास रुपए और चालीस पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में तीन दशमलव एक आठ परसेंट यानी कि सैंतालीस रुपए और पचपन पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार पाँच सौ उन्नीस रुपए है और बावन वीक लो आठ सौ चौरानवे रुपए और बीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार पाँच सौ चौदह रुपए के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support एक हजार चार सौ चौदह रुपए और पंद्रह पैसे, इसका दूसरा support एक हजार तीन सौ इकतालीस रुपए और पचास पैसे और इसका तीसरा support एक हजार दो सौ चौरासी रुपए और चालीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा एक हजार चार सौ छिहत्तर रुपए और पैंतालीस पैसे, इसका दूसरा resistence होगा एक हजार पाँच सौ सोलह रुपए और पच्चीस पैसे और इसका तीसरा resistence होगा एक हजार पाँच सौ छियासठ रुपए और चालीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है।
डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा चौथा स्टॉक Bharti Airtel लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को एक हजार एक सौ इक्यानवे रुपए पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में तीन दशमलव शून्य छह परसेंट यानी कि सैंतीस रुपए और साठ पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार दो सौ पैंतालीस रुपए है और बावन वीक लो सात सौ बावन रुपए और पचपन पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार दो सौ चालीस रुपए के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support एक हजार एक सौ अट्ठावन रुपए और अस्सी पैसे, इसका दूसरा support एक हजार एक सौ चार रुपए और दस पैसे और इसका तीसरा support एक हजार बयालीस रुपए और अस्सी पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा एक हजार दो सौ बाईस रुपए और अस्सी पैसे, इसका दूसरा resistence होगा एक हजार दो सौ अड़तालीस रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा resistence होगा एक हजार दो सौ सतहत्तर रुपए और पांच पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफ्ते का हमारा पांचवां स्टॉक Grasim इंडस्ट्रीज लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को दो हजार दो सौ सैंतीस रुपए और पचपन पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में दो दशमलव एक आठ परसेंट यानी कि उनचास रुपए और पचहत्तर पैसे घटा है। स्टॉक का बावन वीक हाई दो हजार तीन सौ तेईस रुपए और पचहत्तर पैसे है और बावन वीक लो एक हजार छह सौ उनचास रुपए और दस पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में दो हजार तीन सौ चौबीस रुपए के आसपास रेजिस्टेंस फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला support दो हजार एक सौ अठहत्तर रुपए और पचानवे पैसे, इसका दूसरा support दो हजार एक सौ सत्रह रुपए और चालीस पैसे और इसका तीसरा support दो हजार पैंतालीस रुपए और सत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटिन्यू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से ऊपर की तरफ जाता है तो इसका पहला resistence होगा दो हजार दो सौ सैंतालीस रुपए और तीस पैसे, इसका दूसरा resistence होगा दो हजार दो सौ अस्सी रुपए और तीस पैसे और इसका तीसरा resistence होगा दो हजार तीन सौ पंद्रह रुपए और पैंसठ पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से अप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बेयरिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।